हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, एक ऑडियो क्लिप जो है करीब तीन चार दिन से वायरल हो रहा है, जिसमें Normalization, रिवाइज रिज़ल्ट और बहुत सारा जो बातें हैं स्टेट के रिगार्डिंग एक्सप्लेन किया जा रहा है और बहुत अच्छा से एक्सप्लेन किया जा रहा है कि एस में क्या धांधली हुआ है और क्या चीज़ हुआ है। सारा चीज़ को बताया गया है कि रिज़ल्ट में क्या गड़बड़ी हुआ है। तो आप उस ऑडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। और एक बात और बता दें कि जो ऑडियो है वो मेरा ऑडियो नहीं है, हितेश सर का है। तो हितेश सर का बोला जा रहा है, वो पूरा पुष्टि नहीं है कि उन्हीं का है। तो आप पहले उसको सुनिए और समझिए, और उसमें जितना भी बोला गया लगभग सारा चीज़ एक सच्चाई एस टी रिज़ल्ट के रिगार्डिंग। तो पहले आप ऑडियो सुनिए, फिर उसके बाद हम बात करते हैं।
Normalization. आप जानते हैं कि हमारे देश में Normalization एक भ्रष्टाचार के रूप में पैदा हुआ। बहुत जगह आप लोग यूट्यूब पर सर्च करते होंगे कि Normalization है क्या, Normalization किस पद्धति से रिज़ल्ट दिया जाता है, तो इसका यही सटीक आपको जवाब मिलता है कि Normalization का कोई सही आंकड़ा नहीं है। और Normalization का सही अर्थ, सही जानकारी ये है कि Normalization का ये परिभाषा है कि Normalization एक भ्रष्टाचार है। हमारे भारत जैसे देश में Normalization की लाने की प्रथा यानी कि कहा जाए इसकी जननी कौन है, इसके जनक पिता कौन है, तो इसके पिता मोदी जी के शासनकाल में, या यूँ कहूँ बीजेपी के शासनकाल में Normalization पैदा हुआ। Normalization का लाना एक बीजेपी की, की एक साजिश थी। कहने का अर्थ कि किसी व्यक्ति को हम अगर पास से फेल कर दें और उसे हम ये कह दें कि इसको हम Normalization के द्वारा फेल कर दिए हैं, तो वह फिर आपके ऊपर उंगली नहीं उठा सकता है, क्योंकि वो अपने कानून में संशोधन कर चुका है उसको कि यह एक Normalization है। और बीजेपी या कहा जाए तो मोदी सरकार की मंशा थी कि पढ़ने वाले लड़के के प्रति विकृति पैदा ऐसी की जाए कि वो घृणित भाव से पढ़ना छोड़ दे। तो ऐसी पद्धति को हम Normalization कहते हैं। Normalization का अर्थ ही होता है कि पास वाले को फेल किया जाए और फेल लड़के को पास किया जाए। तो Normalization एक भ्रष्टाचार है, इसके जनक मोदी जी या बीजेपी की सरकार है, और इन्हीं के सरकार में, इन्हीं के राज में इसकी जनक या उत्पत्ति हुई है।
आज हमारा पूरा देश Normalization से पीड़ित है। और वैसे भी बीजेपी सरकार या मोदी सरकार युवाओं के प्रति नहीं है। यह युवाओं को खत्म कर देना, बेरोजगार पैदा करना और लोगों को भुखमरी के ऊपर ढकेल देना, यही इनकी सरकार है, यही इनकी मंशा है। तो हमारा मुख्य मुद्दा है भ्रष्टाचार में Normalization. ज़्यादा कुछ नहीं, अगर आप ही लोग से हम पूछें कि अगर Normalization पद्धति नहीं होता, किसी लड़के को 100 नंबर से घटा करके 35 नंबर ला देता और कोई उसी में परीक्षा में कोई 25 नंबर से एक लड़का, एक बार लड़का पचास पचास सत्तर नंबर पहुंच जाता, तो लोग क्या कहते हैं? नहीं कहते कि बहुत बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार हुआ है। अगर कोई आप ही के सामने किसी परीक्षा में 60 नंबर का लड़का 100 नंबर पहुंच जाता है, 120 नंबर का लड़का 50 नंबर पर आ जाता है, तो अगर एग्जाम के द्वारा देखा जाए तो सही मायने में भ्रष्टाचार है एक। लेकिन Normalization एक ऐसा भ्रष्टाचार का सूचक दिया गया है जिसे सबसे बड़े पैमाने पर बीजेपी ने भ्रष्टाचार की तंत्र खोली और जो भ्रष्टाचार का एक सप्ताह सिक्का था। मैं किसी को बरगला नहीं रहा हूँ, बल्कि मैं सच्चाई से अवगत करा रहा हूँ। अगर अपने आप में ही आप लोग सोचिए कि आप ही के क्लास में कोई एक लड़का को आपके वही क्वेश्चन के लिए 100 नंबर देता है और वही क्वेश्चन के किसी एक नंबर लड़के को फेल कर देता है, तो आप लोग नहीं कहेंगे कि इसमें भ्रष्टाचार हो रहा है। और मोदी जिसका नाम Normalization दिए, और Normalization का सबसे बड़ा मुद्दा हमारे बिहार में हुआ। आप लोग सोच समझते हैं कि आरटीआई का जवाब कांग्रेस सरकार ने लाया था कि आरटीआई का जो नियम था कांग्रेस ने लाया था। और मैं तो यही कहूँगा कि अगर युवाओं की कोई पार्टी है तो है कांग्रेस। कांग्रेस के शासनकाल में जितनी नौकरी युवाओं को मिली, किसी भी जात, किसी भी वर्ग, किसी भी शासन को, किसी भी गरीब तबके को या अमीर तबके, उच्च तबके को जितनी नौकरी मिली, उतनी नौकरी किसी के शासन, बीजेपी के शासन में नहीं मिली और न बीजेपी देगा। ये मेरा वादा आपसे है। आप बीजेपी के 10 साल उठा के देख लीजिए, मोदी ने क्या कहा और क्या किया। आप कांग्रेस का भी दर्जा उठा कर देख लीजिए, मोदी जी के शासनकाल में बीजेपी के जिस स्टेट में शासनकाल हुआ है वहाँ बेरोजगारी और भ्रष्टाचार छोड़ करके कोई पैदा नहीं हुआ है। आप हमारे कांग्रेस के शासनकाल में देख लीजिए, जितने युवाओं को नौकरी कांग्रेस ने दिया है और जितने स्वच्छतापूर्ण दिया है, मोदी जी ने भ्रष्टाचारीपूर्ण रिजल्ट देकर किया है।
मैं आपसे यह भी बताना चाहता हूँ कि Normalization के द्वारा बड़े बड़े रैकेट खेले जाते हैं। कहने का अर्थ कि जो बड़ा बड़ा रकम रुपया अदा करेगा उसे पास कर दिया जाएगा और जो बड़े बड़े रकम नहीं देगा उसे फेल कर दिया जाएगा। ऐसी पद्धति Normalization को हम Normalization कहते हैं। ज़्यादा की बताने की क्या आवश्यकता है। बिहार में जो स्टेट रिज़ल्ट हुआ है इसमें कौन नहीं जानता कि बहुत बड़े पैमाने पर धांधली की गई है। इसमें शिक्षा मंत्री जो मंत्री हैं वहाँ से लेकर के बड़े बड़े बिहार बोर्ड के अधिकारी और सचिवालय के भी अधिकारी मिले हुए हैं। आज तक आरटीआई का बीस हज़ार लोगों का जवाब नहीं दिया गया, रिस्पांस शीट नहीं दिया गया। अर्थात जिस रिज़ल्ट में रिस्पांस शीट न दे और आरटीआई के द्वारा भी अगर रिस्पांस शीट मांगा जाए तो अगर रिज़ल्ट कोई न दे तो समझ सकते हैं कि आरटीआई के जवाब देने में जो बोर्ड अधिकारी अक्षम्य हैं, दे नहीं सकते हैं, आरटीआई के द्वारा कुछ मांगा जा रहा है उसकी जानकारी देने में अक्षम्य है, तो उसमें बड़े पैमाने पर धांधली और बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार हुआ है। हम लोगों को जो पुख्ता जानकारी है कि स्टेट रिज़ल्ट में 25 नंबर वाले को 100 नंबर किया गया और 125, 30, 40 नंबर वाले को फेल भी कर दिया गया। नियम तो कहता है कि इन्हें रिस्पांस शीट देना चाहिए था, मगर इन्होंने रिस्पांस शीट नहीं दिया आज तक ले। आप लोग समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी धांधली है और कितने बड़े पैमाने पर रैकेट चला स्टेट रिज़ल्ट में। सिक्सटी फोर्टी का आंकड़ा, सिक्सटी परसेंट रिज़ल्ट सही दिया गया, फोर्टी परसेंट लोग गलत तरीके से पास किया गया। आज तक रिस्पांस शीट न दिया है न देगा। अब ये बिहार सरकार की सबसे बड़ी नाकामी और सबसे भ्रष्टाचारी रिज़ल्ट पैदा हुआ। ऐसी रिज़ल्ट अब बार बार दिया जाएगा क्योंकि इसमें लोगों के द्वारा आवाज़ नहीं उठाया गया। अब जब भी कभी एग्जाम होगा तो इसी तरह से भ्रष्टाचार होगा। आप पढ़िए न पढ़िए कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ Normalization के द्वारा आपको फेल कर दिया जाएगा और उसके इसको भाग होगा उसी को पास किया जाएगा। इसलिए Normalization का हम विरोध हम आज से भी करते हैं और हमेशा ही करेंगे। आप सबको हम आज से भी कहते हैं कि अगर देश में कुछ चेंज चाहिए तो केंद्र सरकार को बदल फेंकिए। इस बार केंद्र सरकार उखड़ जाएगी, आपका देश हर राज्य का स्टेट सुधर जाएगा।
हम पहले भी बता चुके हैं कि भ्रष्टाचार का जो तंत्र है, Normalization का अर्थ होता है भ्रष्टाचार। इसमें बड़े पैमाने में रैकेट चलता है, बड़े पैमाने में पैसे का खेल होता है और फेल वालों को पास किया जाता है। फेल वालों को पास करना और पास वाले को फेल करना, इसे कहते हैं Normalization, और यही है सबसे बड़ा भ्रष्टाचार की जड़। और यह स्टेट में बड़े पैमाने पर, रिजल्ट में बड़े पैमाने पर धांधली हुई है, इसलिए इसमें रिस्पांस शीट नहीं दिया जाएगा। हम लोग भी आरटीआई लगाए हैं, मगर आज तक आरटीआई का कोई जवाब नहीं दिया। इसका अर्थ हम समझ गए हैं कि बिहार में बड़े पैमाने पर स्टेट रिजल्ट में धांधली हुई है, पास वाले को फेल किया गया है और फेल वाले को पास किया, इसमें तो कोई दो मत नहीं है। ऐसे भ्रष्टाचार रिजल्ट को लेकर के हम लोग काफ़ी दुखी हैं। मैं किसी को गलत भावना नहीं बता, लेकिन सच्चाई वही बता रहा हूँ आपसे मैं। और केंद्र में भी आप लोग को पता होगा सीजीएल, एसएससी और बड़े-बड़े जो परीक्षा होते हैं उसमें भी बड़े पैमाने पर मोदी जी यानी कि बीजेपी पार्टी के द्वारा इसी प्रकार धांधली किया जाता है। अब बड़े पैमाने पर रैकेट चलता है इसमें। आपको याद होगा कि सीजीएल पे बहुत बड़े मुद्दा उछला था, सुप्रीम कोर्ट में भी मुद्दा शांत हो गया था क्योंकि सरकार बीजेपी की थी। इसलिए मैं युवाओं से खास करके आग्रह करूंगा कि Normalization का अर्थ होता है भ्रष्टाचार। अगर आप अपनी पीढ़ी को बदलना चाहते हैं तो कम से कम इस बार केंद्र सरकार को चेंज कर दीजिए, क्योंकि वही सबसे बड़ा जड़ है पाप का, वही अखाड़ा बैठता है। और एक बात और, अगर कोई आपको रोजगार दे सकता है तो है कांग्रेस। आप आंकड़ा मिला लीजिए, कांग्रेस के सरकार में 2005 से लेकर के या 2000 के बाद से कोई छोड़िए, हर स्टेट की तुलना कीजिए कि उसके शासनकाल में जितने युवाओं को नौकरी मिली है, बीजेपी के शासनकाल में बेरोजगारी, महंगाई और मरण काल छोड़कर के तीसरा कुछ नहीं मिला। और मोदी जी के शासनकाल में तो झूठ, फरेब, ठग और ये तो भ्रष्टाचार का एक Normalization लेके आए हैं जो देश को भ्रष्टाचार में ढकेल दिए हैं। Normalization का अर्थ ही होता है महाभ्रष्टाचार, और आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, जिस देश में जिस परीक्षा में रिस्पांस शीट न मिले, आरटीआई का कोई जवाब नहीं मिले, तो समझ सकते हैं कि कितने बड़े पैमाने पर स्टेट रिजल्ट में धांधली हुई है। हर व्यक्ति को अपने मुद्दा रखने का सवाल है, बोल सकता है, आवाज़ उठा सकता है, गलत नहीं है कोई आवाज़ उठाना, मगर सच्चाई का साथ देना। हम चाहते हैं कि काम सही हो और बिल्कुल सही तरीके से हो और सही तरीके से रिजल्ट प्रकाशित हो। अगर हम फेल हैं तो फेल सही, पास हैं तो पास सही, लेकिन रिस्पांस शीट देना चाहिए सब व्यक्ति को। इसने रिस्पांस शीट नहीं दिया, आरटीआई की जवाब जवाब मांगा गया बिहार सरकार से, तो आज तक बीस हज़ार पच्चीस हज़ार आरटीआई का जवाब आज तक नहीं दिया गया। मतलब समझ सकते हैं कि बिहार में स्टेट रिजल्ट में महाधांधली है, कौन नहीं जानता है।
इस बार पाप का घड़ा जब कहते हैं, जब भरता है तो टिकता नहीं है। इस बार मोदी सरकार केंद्र से उखड़ जाएगी। साठ करोड़ युवा खासा नाराज़ है Normalization से लेकर के। अगर नीतीश सरकार को ही लगता है कि स्टेट रिज़ल्ट से युवा वोट देंगे तो कम से कम मैं वादे के साथ बोल देता हूँ कि आने वाले जो लोकसभा चुनाव है, मोदी जी को गढ़ बचाना भी मुश्किल हो जाएगा और नीतीश सरकार को भी। पिछले बार 2019 में तो ईवीएम से चुनाव जीत लिए थे, इस बार ईवीएम उनका साथ नहीं देगा क्योंकि हर लोग अब इस बार तेज हो चुके हैं। हम लोग ये भी जानते हैं कि गढ़ बचाने के लिए इनकी पार्टी हर कोशिश करेगी, लेकिन इस बार काम चलेगा नहीं क्योंकि सभी को जागरूक हो चुका है इस बार। Normalization ही एक ऐसा जड़ है जो अच्छे अच्छे लड़कों को पढ़ने का इच्छा उतार दिया है। इस पाप के भ्रष्टाचार के जड़ को हम Normalization कहते हैं। Normalization का अर्थ होता है कि बेरोजगारी को बढ़ाना, भ्रष्टाचार को बढ़ावा देना, किसी स्टूडेंट को हम पास से फेल कर दें, उसका नाम धर देंगे Normalization. किसी स्टूडेंट जो फेल है उसको बड़े अच्छे मार्क्स दे देंगे, उसका नाम है Normalization. यानी कि Normalization एक तरीका भ्रष्टाचार है, बहुत बड़े पैमाने पर रैकेट चलता है इस पर। आप पढ़िए नहीं पढ़िए कोई फर्क नहीं पड़ता है, अगर आपके भाग होगा तो रहिएगा, नहीं तो नहीं। इसलिए इस महाभ्रष्टाचार सरकार को उखाड़ फेंकिए, क्योंकि अगर केंद्र सरकार चेंज होगी तभी आप रोजगार सोचिए, युवाओं को रोजगार मिलेगा। आज देश लाशों के ढेर पर सोई हुई है, किसी को चिंता थोड़े है। दस साल आज मोदी की सरकार को कार्यक्रम हुए हैं, जहां भी जाते हैं झूठे वादे करते हैं, झूठे सरकार लाते हैं, झूठे की बात करते हैं। उम्मीद करते हैं कि जहां भी बीजेपी जाएगी चुनाव हारेगी, आएगी नहीं। अगर युवाओं सही होंगे, अगर हमारे देश की युवा सच्चाई होगी, अपने रोजगार की बात करेगी, रोजगार का वोट देना चाहती है, तो मोदी को वोट को नहीं देगा। इस बार बिहार में चुनाव हुआ, काफ़ी कुछ मामले में धांधली हुई, स्टेट रिजल्ट में भी काफ़ी धांधली हुई है। बताने की आवश्यकता मैं सच्चाई से आपको रूबरू कर रहा हूँ। स्टेट रिजल्ट में जो महाधांधली हुआ है कौन नहीं जान रहा। मैं पहले भी कह रहा हूँ, जिस सीट, जिस रिजल्ट में रिस्पॉन्स सीट न दी जाए, रॉ मार्क्स नहीं जारी किया जाए और आरटीआई के द्वारा मांगा गया जवाब जो है अगर मांगा जाए उस संस्था से तो आरटीआई का जवाब ना दे तो समझ सकते हैं कि रिजल्ट में महाधांधली है, महारैकेट है। मंत्री से लेकर अफसर तक सभी बिके हुए हैं और बड़ी पैमाने पर धांधली भी। 2011 में लोग कहते थे लालकेश्वर और बच्चा राय ने धांधली किया है, लेकिन हम लोग का कहना है कि इससे सबसे बड़ी संस्थान है जो इस बार 2019 के स्टेट रिजल्ट पर आया है 2021 में, उसमें सबसे बड़ी रैकेट है, धांधली है। आपको हम इतना जागरूक जरूर कर देंगे। Normalization के नाम पर बहुत बड़ी रैकेट चली है स्टेट रिजल्ट में।
रिस्पांस शीट नहीं कभी देंगे, क्योंकि इसमें इतनी बड़ी धांधली है, रैकेट है, कोई बता नहीं सकता कोई। अगर सही से रिस्पांस शीट जारी हो गया तो हम कह देते हैं फोर्टी परसेंट लड़के फेल हो जाएँगे, इसमें बताने की दो मत नहीं है। लेकिन रिस्पांस शीट नहीं देगा, क्योंकि स्टेट रिजल्ट बिहार के एस टी रिजल्ट में महाधांधली है, महा भ्रष्टाचार है। इसमें मंत्री से लेके जो शिक्षा मंत्री उससे लेकर के अफसर तक बिके हुए हैं। ऐसे अगर नेताओं को वोट दीजिएगा, इसी सरकार को वोट दे के क्या जिताइएगा आप लोग। उम्मीद करते हैं कि अब जो लोकसभा चुनाव है ऐसी सरकार को नहीं लाना है। और अभी से जाग जाइए, Normalization का विरोध कीजिए। Normalization का अर्थ है भ्रष्टाचार, मैं तो आपको पहले बता दिया हूँ। पास से फेल कर देंगे, आप फेल से आपको पास कर देंगे, उसका नाम धर देंगे Normalization. आप परीक्षा में 120 नंबर ला रहे हैं, आपको हम फेल कर देंगे और आपका नाम धर देंगे Normalization. तो Normalization पाप की भ्रष्टाचार है और इसका जनक मोदी जी और बीजेपी की सरकार है। उन्हीं ने ही देश में लाया है ताकि भ्रष्टाचार के सिस्टम चलते रहे और नोटों की गड्डी कमाई जा सके, हर राज्य में भ्रष्टाचार फैलता सके। इससे पढ़ने वाले स्टूडेंट पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। पास से फेल हो जाना अपने आप में विकृति पैदा होता है, पढ़ने का मन उतरता है। इसलिए इस बार लोकसभा चुनाव आ रहा है। अगर आपके साथ इस बार गलत हो रहा है बिहार स्टेट में रिजल्ट में, तो आने दीजिए लोकसभा चुनाव, उखाड़ फेंकिए इस सरकार को जो गंदी राजनीति करने वाले हैं। इस बार सरकार आना नहीं चाहिए। केंद्र को चेंज कीजिए, केंद्र चेंज हो जाएगा, अपने आप सब चेंज हो जाएगा।
तो दोस्तों, आपको सारा बात समझ में आ गया होगा कि एस टी जो रिज़ल्ट है वो कैसे जारी हुआ है, Normalization कैसे हुआ है, निगेटिव मार्किंग इतना क्यों आया है, और बहुत सारा जो बातें हैं आपको समझ में आ गया होगा एस टी टी रिज़ल्ट के रिगार्डिंग। और दोस्तों, एक बार और ये बात आपको बता दे कि ये जो ऑडियो है ये मेरा नहीं है, तो आप ये मत कमेंट कीजिए कि आपने ये बोला है वो बोला है, ठीक है। इसमें जितना भी बोला गया है सारा के सारा सच्चाई है। और ट्विटर कैंपेन के बारे में बात कर लेते हैं। जो हमने एक पोल जारी किया था उसमें हमने अब पूछा था कि कि एस टी टी रिज़ल्ट के अगेंस्ट में ट्विटर कैंपेन किया जाए कि नहीं, तो उसका काफ़ी अच्छा जो है रिस्पांस मिला है एस टी टी अभ्यर्थियों को। क्या है, करीब 80 परसेंट जो है लोग इससे सहमत है कि एस टी टी रिज़ल्ट के अगेंस्ट में ट्विटर कैंपेन किया जाए और जो भी वैलिड रीज़न है उसके लिए ट्विटर कैंपेन किया जाए और री रिजल्ट या रिवाइज रिजल्ट या एग्ज़ाम कैंसिल हो इसके बारे में सरकार से अपील किया जाए, बोर्ड से अपील किया जाए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you. Please like, share and subscribe my channel.